नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब के एजुकेशनल चैनल Art Gyan Kala में। दोस्तों, हमारे इस चैनल पे Art Gyan Kala पे यूपी के TGT, PGT, नेट जेआरएफ से संबंधित तैयारी कराया जाता है। तो ये एजुकेशनल चैनल है। अगर आप एक शिक्षक बनना चाहते हैं, एक कॉम्पिटिटर exam देने की तैयारी कर रहे हैं, कॉम्पिटिटर हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएँ, जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। और दोस्तों, अभी हाल ही में यूपी TGT PGT का exam हुआ है, तो उसमें क्या हुआ है कि जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सिलेबस से ही पूछे गए हैं, लेकिन उसमें जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो पिछले दशक में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए उनसे थोड़ा से हट के पूछे गए थे और बहुत ही अच्छे क्वेश्चन पूछे गए थे। तो जिस हिसाब से क्वेश्चन पूछे थे उस हिसाब से मेरिट बहुत ही कम जाने वाली है, मेरिट कम जा रही है। लेकिन आपका डिपेंड करता है कि आपने कितना क्वेश्चन किया है। आपका ऑफिशियल आंसर की मिलाने पे जितना क्वेश्चन हुआ हो तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दें। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि अभी हाल ही में कितने मेरिट तक आपका सिलेक्ट सिलेक्शन होना तय है और कितने मेरिट तक आपको इंटरव्यू तक बुलाया जाना चाहिए, कि बुलाया जाएगा, इन सभी के बारे में। और अगर आपका नंबर कम है तो exam की तैयारी कैसे करें और फिर क्या-क्या करें, इन सभी के बारे में इस वीडियो के अंतर्गत बताया जाएगा। तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखें, ठीक है। तो दोस्तों, जैसा कि अभी हाल में U P T G T P G T का exam हुआ है और उसमें सभी स्टूडेंट जो है वो क्वेश्चन अपने हिसाब से तो अच्छे से करके आए हैं, लेकिन उनका नंबर कितना है, उनका नंबर बहुत ही कम जा रहा है। सभी का ये हो रहा है कि नहीं मैं क्या करूँ, कैसे करूँ। रही बात, आपको एक चीज़ बता दूँ कि अगर आप 80 प्लस माने 80 से ऊपर किए हैं तो आपका ठीक है, लेकिन आप फिर तैयारी कर सकते हैं, आगे वीडियो आगे जो भी exam होगा उसके लिए तैयारी कर सकते हैं। लेकिन ये है कि 80 वालों के लिए अगर 80 से कम है तो आपका इसका मतलब कि आपकी तैयारी बहुत ही सही नहीं जा रही है, ठीक है। लेकिन अगर 80 से प्लस है तो आपका तैयारी करने योग्य है, आप तैयारी करेंगे, आपको सफलता नेक्स्ट exam में मिलेगी। और जिनका 85 प्लस है उनका मेरिट में नाम आ सकता है और उनको बुलाया जा सकता है इंटरव्यू के लिए, तो वो तैयार रहें। इंटरव्यू के लिए उनके लिए कॉल लेटर आ सकता है, उनका हो सकता है। और जिनका नब्बे है उनका होना तय है। दोस्तों, जिनका नब्बे प्लस है, अर्थात जिनका पंचानवे, सौ या एक सौ दस, एक सौ पाँच जिनका भी है, उनका होना तय है यूपी TGT में या PGT में, ठीक है। लेकिन अभी जिनका नहीं है वो क्या करें, तो उनके लिए मैं इतना कहूँगा कि पहली बात तो आपका जो राय हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में दें, लेकिन मेरा ये मानना है कि जिनका अगर कम है तो वो क्या करेंगे, जैसे अभी हम क्या देख रहे हैं कि पैटर्न जो exam का पूछ रहा है उस पर डिपेंड करेंगे, क्योंकि हम पढ़ते वही चीज़ हैं, टीचर भी वैसे ही पढ़ाते हैं, लेकिन डिपेंड क्या करता है कि exam किस तरीके से पूछा जा रहा है। आज के समय में इतनी बड़ी जनसंख्या है, उसमें इतना बड़ा कंपटीशन है, तो exam तो बहुत ही डिफ़िकल्ट आने वाले हैं, आगे और भी डिफ़िकल्ट आएंगे। तो आपसे मैं इतना ही कहूँगा, गुजारिश करूँगा कि आप छोटे-छोटे नोट्स ना पढ़ के बड़े-बड़े बुक पढ़िए, अच्छे-अच्छे बुक पढ़िए, अच्छे-अच्छे राइटरों का, दो तीन राइटरों का बुक पढ़िए और उससे उन बुक से पढ़ के अपना स्वयं का नोट्स बनाइए। हर चैप्टर से अपना स्वयं का नोट्स बनाइए, अच्छे बुक पढ़िए और नेक्स्ट exam की तैयारी में लगे रहिए। दोस्तों, ये मेरा संदेश है और आपका जो भी सुझाव हो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दें और मेरे चैनल को अगर लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दें, क्योंकि आपके लिए ही मेहनत किया जाता है। Thank you दोस्तों।